हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है एसिड्स बेस एंड साल्ट। ये हमारा लास्ट चैप्टर है। इसके अलावा केमिस्ट्री का सारा चैप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं। तो इसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि इस चैप्टर के अंदर हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है। तो इस चैप्टर में सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि एसिड या बेस को पहचानते कैसे हैं, कि कौन सा एसिड है और कौन सा बेस है। और इसके लिए हम लोग को सबसे पहले इंडिकेटर के बारे में पढ़ना होगा, क्योंकि इंडिकेटर ही बताता है कि कौन सा एसिड है और कौन सा बेस है। जब हम लोगों को पहचानने आ जाएगा फिर हम लोग एसिड्स के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड्स और वीक एसिड में अंतर पढ़ेंगे और ये दोनों क्या होता है ये देखेंगे। फिर हम लोग कंसनट्रेटेड और डाइल्यूट एसिड्स के बारे में पढ़ेंगे। फिर हम लोग एसिड्स का कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे और इस प्रॉपर्टीज में जनरली रिएक्शन आएगा और इसमें से मैक्सिमम रिएक्शन हम लोग पढ़ चुके हैं। वो या तो केमिकल रिएक्शन वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं या पीरियोडिक टेबल चैप्टर में पढ़ चुके हैं या फिर metal and non metal chapter में पढ़ चुके हैं। कहीं ना कहीं वो रिएक्शन हम पढ़ चुके हैं, वही रिएक्शन अधिकतर यहाँ पे आएगा। उसके अलावा फिर लास्ट में हम लोग एसिड का यूज देखेंगे कि इंडस्ट्री में एसिड का क्या यूज है। तो यहाँ पे हमारा एसिड खत्म हो जाएगा, फिर हम लोग बेस स्टार्ट करेंगे। बेस में वही हम लोग स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस देखेंगे और फिर हम लोग बेस का प्रॉपर्टी यानी कि इनका रिएक्शंस देखेंगे। उसके बाद हम लोग पीएच स्केल के बारे में पढ़ेंगे कि कोई एसिड या बेस जो है उसका स्ट्रेंथ क्या है, वो स्ट्रॉन्ग है या वीक है, किसके कंपैरिजन में कितना स्ट्रॉन्ग है कितना वीक है, ये कैसे पता लगता है, ये पीएच से पता लगता है। तो फिर हम लोग पीएच के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद पीएच का एवरीडे लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है वो देखेंगे। तो यहाँ पे हमारा एसिड बेस खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग साल्ट पढ़ेंगे। तो आप लोगों ने देखा कि एसिड बेस में हमारा लास्ट टॉपिक जो था वो पीएच से ही रिलेटेड था। तो साल्ट में हम लोग सबसे पहले साल्ट सॉल्यूशन का पीएच देख लेंगे। उसके बाद कुछ साल्ट्स के यहाँ नाम लिख रखे हैं, उन सब साल्ट को बारी बारी से पढ़ेंगे। जैसे कॉमन साल्ट, सोडियम क्लोराइड जो होता है हमारा NaCl, इसी को हम लोग कॉमन साल्ट कहते हैं। तो सबसे पहले कॉमन साल्ट के बारे में पढ़ेंगे, फिर वॉशिंग सोडा के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो यहाँ पे वॉशिंग सोडा का भी फॉर्मूला लिख रखा है। Baking soda, bleaching powder, plaster of Paris, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। फिर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन पढ़ेंगे जो कि हाइड्रेटेड साल्ट में जनरली देखने के लिए मिलता है। यहाँ देखिए N A two C O three dot ten H two O, ये जो टेन एच टू ओ है ना, यही वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। और ये जो हमारा साल्ट है इसको हम लोग हाइड्रेटेड साल्ट बोलते हैं, जिसमें वाटर जुड़ा हुआ होता है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि इस चैप्टर में हम लोगों को क्या पढ़ना है। जब हम लोग इतना पढ़ लेंगे तो हमारा ये पूरा चैप्टर और ये पूरा टेंथ का सिलेबस खत्म हो जाएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।